कश्मीरी पंडितों की ज़िंदगी पर बनी film the Kashmir files box office पर ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। विवेक अग्निहोत्री के डायरेक्शन में बनी फिल्म द कश्मीर फाइल्स छोटा पैकेट बड़ा धमाका साबित हो रही है। फिल्म को लेकर ज़बरदस्त रिस्पांस देखने को मिल रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिस फिल्म ने रिलीज के साथ ही हलचल मचा दी है, उसे स्क्रीन पर उतारना इतना भी आसान नहीं था। शूटिंग के दौरान फिल्म को लेकर फतवे तक जारी हो गए थे। विवेक अग्निहोत्री की फिल्म द कश्मीर फाइल्स दर्शकों के दिल पर राज कर रही है। इस फिल्म में विवेक अग्निहोत्री ने कश्मीरी पंडितों के उस नरसंहार को दिखाया है जो उन्होंने 1990 के दशक में झेला था। इस फिल्म की कहानी ने हर किसी की आंखों को नम कर दिया। फिल्म में अनुपम खेर, मिथुन चक्रवर्ती, दर्शन कुमार, पल्लवी जोशी जैसे कई एक्टर नजर आए हैं और इन तमाम सितारों ने अपने किरदार में जान फूंक देने का काम किया है। बता दें कि 90 के दशक में कश्मीरी पंडितों पर हुए अत्याचार की कहानी बहुत ही कम लोग जानते हैं। अब जब लोग फिल्म देखकर उस घटना के बारे में जान रहे हैं तो आंखों में आंसू नहीं थम रहे हैं। कश्मीरी पंडितों के साथ हुए उस नरसंहार को कोई भूल नहीं सकता। उसे इतिहास में एक काले अध्याय के रूप में जाना जाता है। उस दिन कश्मीरी पंडितों को उनके ही घर से बेदखल कर दिया गया और कह दिया गया कि अगर उन्हें कश्मीर में रहना है तो अल्लाह अकबर कहना होगा। सड़कों पर हिंदुओं के खिलाफ खूब जहर उगला जा रहा था। कई महीनों से कश्मीरी पंडितों को धमकियां भी दी जा रही थी। द कश्मीर फाइल्स में अनुपम खेर, दर्शन कुमार, पल्लवी जोशी और मिथुन चक्रवर्ती जैसे एक्टर्स ने कश्मीरी पंडितों के दर्द को जिस तरह स्क्रीन पर दिखाया है वो कलेजा चीर देता है। फिल्म में कई ऐसे सीन हैं जो असल घटनाओं पर आधारित हैं और उन्हें देखकर किसी का दिल दहल जाए। द कश्मीर फाइल्स में जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के आतंकवादी बिट्टा कराटे का इंटरव्यू भी है। ये वही बिट्टा कराटे है जिसने कई कश्मीरी पंडितों को मौत के घाट उतार दिया था और उफ तक नहीं निकाली। फिल्म में दिखाए गए वीडियो में बिट्टा कराटे ये कबूल करता हुआ भी दिखाई दिया कि उसने 20 लोगों को मौत के घाट उतारा था, जिसमें कुछ कश्मीरी पंडित भी थे। बिट्टा कराटे बता रहा है कि कत्ल करते वक्त उसे कैसा लगा था। उसने बताया कि पहले कत्ल के बाद उसे कुछ अजीब लगा, पर फिर सब कुछ ठीक लगने लगा। बिट्टा कराटे बड़े ही निर्मम तरीके से मारता था। वो बिना नकाब पहने ही सड़कों पर निकल जाता था और फिर पिस्टल से लोगों को मौत के घाट उतारता था। Desk report, DK news.